हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। और आज भी घर से ही सेशन ले रही हूँ मैं, ठीक है। बट जो न्यूज़ इवेंट्स हैं वो सारे तो आज की ही डेट के मिलेंगे, राइट। आज की डेट के आ, का मतलब होता है, देखो हमेशा ना, जैसे आज पाँच तारीख है, ये बात बहुत क्लियर होती है कि आज की डेट में जो भी लेट से जैसे डे ऑब्जर्व हो रहा है, ये तो चलो पहले आ जाएगा, बट कुछ पर्टिकुलर इवेंट्स हैं या कोई मान लो अनाउंसमेंट है, ठीक है, कोई पर्टिकुलर इवेंट है या कोई अनाउंसमेंट है, वो तो ज़रूरी नहीं है ना कि वो आठ बजे ही आपको पता चल जाएगी सुबह मॉर्निंग में, ठीक। एंड ऑफ द डे जो है वो हमें वो इवेंट के बारे में, उस अनाउंसमेंट के बारे में पता चलता है जो पर्टिकुलर डे को होती है, जैसे कोई जो पाँच तारीख को होगी। तो इस दिन से पहले के जो मोस्ट रिसेंट डे के जो इवेंट्स होते हैं हम वो कवर करते हैं पाँच तारीख या जो भी डेट का हम सेशन ले रहे हैं उसकी मॉर्निंग में, राइट। तो आज पाँच तारीख है, आज हम international day for disarmament and non proliferation awareness day observe करते हैं, राइट। अच्छा, ये हो गया डे से रिलेटेड। एक क्वेश्चन मुझसे एक बच्चे ने पूछा था कमेंट के माध्यम से कि मैम मैं रेगुलर नहीं हो पा रहा हूँ, ठीक है, अगर रेगुलरिटी लानी है तो क्या करना चाहिए। देखो, उसमें मैंने एक चीज़ मेंशन की थी कि आप वो सब्जेक्ट पढ़ो जो आप, जिसमें आप मोस्ट कंफर्टेबल हो या आप इंटरेस्टेड हो। इंटरेस्टेड से मेरा मतलब क्या था या क्या है, या लीस्ट इंटरेस्टेड से मेरा मतलब क्या है, वो मैं बता देती हूँ। देखो, जब भी हम पढ़ाई करते हैं ना, बीइंग अ स्टूडेंट, कोई भी हो, चाहे लड़का हो लड़की हो, डजेंट मैटर, डिस्ट्रैक्शन होती है, हर किसी की लाइफ में होती है। आ, किसी बहुत सारे लोगों की डिस्ट्रैक्शन हमारा फ़ोन होता है, ठीक है, बहुत लोगों की डिस्ट्रैक्शन जो लोग होते हैं हमारी लाइफ में वो होते हैं, तो हर किसी की डिस्ट्रैक्शन अलग-अलग होती है। अब हमारे पास ऑन एन एवरेज अगर आप प्री मेंस दोनों को लोगे तो जर्नल अवेयरनेस, जर्नल अवेयरनेस में ही आप कंप्यूटर्स भी ऐड कर लो, सीके भी ऐड कर लो, ठीक है। उसके बाद आपकी क्वांट, क्वांट के बाद आपका इंग्लिश हो गया, ठीक है, एंड आपकी रीजनिंग, राइट, एल आर कर देते हैं लॉजिकल रीजनिंग, ठीक। तो ये चार सब्जेक्ट ऑन एन एवरेज आपके पास होते हैं। मान लो किसी बच्चे को क्वांट बहुत पसंद है, किसी को रीजनिंग बहुत पसंद है, किसी को इंग्लिश बहुत पसंद है, ऐसे हर किसी को कुछ ना कुछ पसंद होगा। तो करना क्या चाहिए ना, देखो जो आपका दिन की शुरुआत है, आपको पता है कि एक दिन में ये आप डिसाइड करो, मैं नहीं कहती कि हर बच्चा आठ घंटे ही पढ़े या हर बच्चा नौ घंटे ही पढ़े, उसमें तो एग्ज़ाम निकल ही जाएगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आठ घंटे या नौ घंटे पढ़ने से एग्ज़ाम निकल जाएगा। अगर आप चार घंटे भी ध्यान से ऐसा पढ़ लो कि उसको आप जब दोबारा पढ़ो तो वो रिवीजन के तौर पे आए, ऐसा ना लगे कई बच्चे होते हैं बारह बारह घंटे भी पढ़ रहे हैं दस दस घंटे भी पढ़ रहे हैं, लाइब्रेरी में पूरा टाइम निकाल रहे हैं, बट जब पढ़ रहे हैं उसको ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं। ध्यान से पढ़ने का मतलब होता है कि जब आप पढ़ रहे हो इन पर्टिकुलर बारह घंटे तो आपका ध्यान पढ़ाई में ही होना चाहिए। You should know what you have read. बहुत बारी होता है, बहुत किसी के साथ होता है, इवन मेरे साथ भी बहुत बारी हुआ है कि मैं पढ़ रही हूँ, मेरा दिमाग कहीं पे और जगह होता है, ठीक है। मल्टीपल टाइम्स ऐसा, वी आर ह्यूमन बींग्स, देखो ऐसा होना ऑब्वियस है, राइट। हमेशा हर टाइम सेम कंसंट्रेशन से पढ़ना इज़ नॉट पॉसिबल. तो बहुत बार ऐसा होता है आप पढ़ रहे हो बट आपका दिमाग, आपका ध्यान कहीं और होता है, या मैं मान लो आपने पढ़ भी लिया बट उतना ध्यान से नहीं पढ़ा, तो जो भी आपको लगता है कि आप मान लो कुछ बच्चा है चार घंटे तक ही बैठ सकता है, उसके बाद उसको अ, वो नहीं पढ़ सकता, बहुत बच्चों के साथ ऐसा होता है। मत पढ़ो यार, बस चार घंटे पढ़ो, बट चार घंटे ऐसा पढ़ो कि वो चीज़ आपको याद रहे, जो जितना भी आप पढ़ रहे हो ध्यान से कंसंट्रेशन के साथ पढ़ो। उन चार घंटों में भी ये देखो कि आपका जो स्कोरिंग या फिर आप कह सकते हो जो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, लेट्स से किसी बच्चे को मैथ से ज़्यादा रीजनिंग पसंद है, लॉजिकल रीजनिंग, रीजनिंग पसंद है, रीजनिंग से स्टार्ट करो। उसके बाद आपको जीके बिल्कुल नहीं पसंद, ठीक है, आपको लगता है यार क्या बोरिंग सा सब्जेक्ट है, सब याद करना पड़ता है, तो रीजनिंग के बाद आप कोशिश करो कि आप जीए करो। जीए में आप जितना याद कर सकते हो, लेट्स से आप एक दिन में आप मान लो आपके पास अब आपका एग्ज़ाम आ रहा है, आपके पास 500 प्लस वाली पीडीएफ है, ठीक है, या आप जब daily current affair के सेशन देख रहे हो तो सेशन को आप, मैं नहीं कह रही कि उसको वन की स्पीड में ही देखो, उसको 1.5 की स्पीड में देखो, उसको 1.75 की स्पीड में देखो, उसको 2 की स्पीड में देखो, आपकी मर्जी कितनी भी स्पीड में देखो, बट देखो और एक बार, ठीक है, इतना तो मन बनाओ कि आप देखो और देखने के बाद आप उसको चीज़ों को रिवाइज करो, ठीक है। बात हुई रेगुलर होने की या ना होने की, देखो रेगुलर तो आपको होना पड़ेगा। आप सोचो कि एक दिन पढ़ लिया, मंडे पढ़ लिया, फिर ट्यूसडे छोड़ दिया, तो जब मंडे पढ़ के ट्यूसडे छोड़ दोगे, जो गैप आएगा ना मंडे के बाद वेनसडे का, उसमें आधी चीज़ें भूल जाओगे, जो पढ़ी है वो रिवाइज नहीं कर पाओगे। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, you have to be regular. और ये रेगुलर नहीं हो पा रहा हूँ या रेगुलर कैसे होऊं का जवाब तो आपके पास होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि वो जो पोस्ट है, बीट पीओ क्लर्क, जो भी आप, बहुत सारे बच्चे सिर्फ पीओ के लिए ही ऑन एन एवरेज मैं मैं मानती हूँ काफ़ी बच्चे जो बैंक एग्जाम दे रहे हैं वो पीओ के लिए ही, सबको चाहिए पीओ की जॉब, है ना।
अब कई बार होता है एग्ज़ाम क्लर्क का भी निकल जाता है तो बच्चे जॉब करना स्टार्ट कर देते हैं एंड then दोबारा एग्ज़ाम देते हैं पीओ के लिए। बट जो मेन होता है पीओ का होता है है ना? जो बच्चे जो बहुत सारे एस्पिरेंट जिसके लिए लाइक जो जॉब पाना चाहते हैं तो ज़रूर दो पीओ की जॉब। जब आपका जो गोल है वो पीओ है तो सोना आपका गोल नहीं होना चाहिए या बाकी काम आपका गोल नहीं होना चाहिए या मन से आ, हार के आप इरेगुलर नहीं हो सकते, ठीक है? You have to be regular. आपको मन कैड़ा करना पड़ेगा, मन के हारे हार है और मन के जीते जीत, ठीक है? तो ये इरेगुलरिटी तभी हट जाएगी जब मन से जीत जाओगे। और मन से कैसे जीतोगे? आपको अपना जो लक्ष्य है वो निर्धारित जब आप कर चुके हैं तो आपको अपने लक्ष्य पर अड़िग रहना पड़ेगा। ये सारी बातें, इतनी सारी बातें सिर्फ इसलिए ही कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन होगा, पूछा एक बच्चे ने है पर बहुत सारे बच्चे इस चीज़ को फेस कर रहे होंगे कि कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, क्या करें, क्या ना करें। जैसे भी पढ़ो यार, बस पढ़ो, ठीक है? पहले रीजनिंग करो, पहले इंग्लिश करो, पहले मैथ्स करो, जो करना है करो, बट एटलीस्ट रोज़ पढ़ो, वो इम्पोर्टेंट है। दिन छोड़ छोड़ के पढ़ोगे। अब एक बात बताओ, आप कोई मूवी देखते हो, ठीक है, छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, किसी बंदे को मूवी जो है अ, देखना पसंद है, अब वो मूवी तोड़ तोड़ के तो नहीं देखेगा ना कि दस मिनट की आज देख ली फिर पंद्रह मिनट की बाद में देख ली, नहीं देखेगा ना, एक ही बारी में देखेगा। तो जब आप पढ़ना शुरू कर रहे हो तो be it a year, be it six month, be it two years, जितना भी टाइम आप ले रहे हो लो, बट रेगुलरिटी के साथ पढ़ो, ठीक है। बहुत बार ऐसा होता है कि लाइफ में कुछ होता है, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है, नहीं मन करता पढ़ने का, दो दिन तीन दिन चार दिन का ब्रेक ले लो, but that should be a break, ठीक है। उसके बाद जब आप आओ, जब आप वापस आओ, ठीक, सॉरी फॉर द इंटरप्शन, जब आप वापस आओ दो तीन दिन के ब्रेक के बाद, तब आप ऐसे होने चाहिए हो कि आपको उस उस टाइम पर जब आप ब्रेक ले चुके हो, ब्रेक लेने के बाद आप फुल्ली एनर्जाइज्ड होने चाहिए हो। आपको लाइक ऐसा होना चाहिए कि अब तो हम निकाल ही लेंगे एग्ज़ाम, अब तो कोई नहीं रोक सकता, है ना। चलो ये यहाँ पे स्टक हो रहा है बार बार, तो ये सारी बातें आई होप आप सबको समझ आ रही होंगी। नहीं आ रही या अभी भी कोई कंफ्यूजन है या नहीं समझ में आ रहा कि कैसे करें, कैसे पढ़ें, कैसे ना पढ़ें, तो फिर से बताना, I will try to explain you more, ठीक है। सभी सब्जेक्ट के बारे में मैं थोड़ा थोड़ा और बता दूंगी। जीके के लिए मैं अच्छे से बता दूंगी कहाँ से क्या पढ़ना है। अगर आपको चाहिए कि लाइक I मैं डिस्कस करूं तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। चलो आओ आज के कुछ क्वेश्चन देखते हैं। देखो, पीएम नरेंद्र मोदी जी ने फाउंडेशन स्टोन रखी है इसरो के सेकंड जो आपका स्पेस स्पेस पोर्ट है उसकी, कहाँ पे रखी है? ये तमिलनाडु में रखी है।
अच्छा, पहला जो था उसकी कहाँ रखी गई थी? उसकी आंध्र प्रदेश में रखी गई थी। दैट इज़ जो हमारा सतीश धवन स्पेस सेंटर है उसकी आंध्र प्रदेश में पहले रखी गई थी। अभी दूसरा कहाँ रखा गया है? कुलुशेखरपट्टनम तमिलनाडु में। कॉस्ट क्या है? कॉस्ट है 950 करोड़ रुपए, ठीक है, 950 करोड़ रुपीस। एंड uh, जो भी सैटेलाइट हैं वो यहीं से लॉन्च होंगे, majorly the small satellites, right. ये स्पेस पोर्ट जो है उसकी एक स्ट्रैटेजिक एडवांटेज है, इसका जो लोकेशन है वो बेसिकली थोड़ा सा फ्यूल सेविंग काइंड ऑफ है, ठीक है। एंड एग्जिस्टिंग जो है वो श्रीहरिकोटा में है ही। इसरो के जो हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में है, एस सोमनाथ जो है चेयरमैन है, एज वी नो। चलो आगे चलते हैं। किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने universal life insurance scheme launch की है ताकि आ, कम किया जा सके जो हार्डशिप है, फाइनेंशियल हार्डशिप है, जो अल्टीमेटली डिमाइज जिनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, demise is for the person who is dead, ठीक है, जिनकी मृत्यु हो जाती है उनके लिए जो फाइनेंशियल हार्डशिप है, जो मनी, जैसे मान लो कोई ब्रेड विनर है, ठीक है, लेट से जो कमा रहा है एक फैमिली में, फादर हैं प्लस मदर हैं और उनके दो बच्चे हैं, राइट, तो लेट से फादर की डेथ हो जाती है जो अर्निंग मेंबर हैं, तो उनके लिए यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस स्कीम लेके आए हैं नागालैंड की सरकार। उनके लिए भी प्लस सभी के लिए नागालैंड की सरकार जो है, उनके जो चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस स्कीम जो है वो लॉन्च की है ताकि जो फाइनेंशियल बर्डन है अल्टीमेटली जो डिमाइस होने से फाइनेंशियल बर्डन है वो थोड़ा कम किया जा सके। It is kind of a financial security and protection programme. ये जो भी बंदा कमा रहा है उनके और उनकी फैमिली के लिए इंश्योरेंस कवर है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, और इसमें लाइफ इंश्योरेंस दो लाख का है, एक्सीडेंशियल जो कवर है, इंश्योरेंस कवर है वो भी दो लाख का है, right. Bread winner is the person, यहाँ पे दो तीन बार ब्रेड विनर लिखा है, मैंने बोला भी है, bread winner is the person जो सोल एकमात्र कमाई का साधन होता है एक फैमिली का, ठीक है। रिलायंस फाउंडेशन ने एक innovative animal rescue conservation rehabilitation programme launch किया है। सब न्यूज़ में इसको सुन रहे हैं, सब सुन चुके हैं, और आई थॉट ये चीज़ क्वेश्चन फॉर्म में आप दोबारा सुन लें। वंतारा, वंतारा क्या है? Vantara is a star of forest programme. इन्होंने basically zoo authority of India के साथ भी कोलैबोरेट किया है और जितने भी 150 प्लस जूज हैं इंडिया में, उनमें training, capacity building, animal care जो है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मजबूत किया जाएगा। रिलायंस फाउंडेशन के जो चेयरमैन हैं वो नीता अंबानी हैं, और ये जो वंतारा है वो बेसिकली अनंत अनंत अंबानी उनके बेटे की।
लीडरशिप में this programme will be like it it has been conceptualise concept जो कंसेप्ट है वो अनंत अंबानी का है। वंतारा प्रोजेक्ट में तीन हज़ार एकड़ का जो ग्रीन बेल्ट है रिलायंस जामनगर रिफाइनरी में, उसमें एक जंगल लाइक एनवायरनमेंट बनेगा जिसमें नेचुरल एन्चेंटिंग एनवायरनमेंट होगा, हैबिटेट होंगे जिनका रेस्क्यू किया जाएगा, ठीक है, रिहैबिलिटेशन प्रोवाइड की जाएगी, जितने भी जो भी थ्रेटेंड एनिमल है उनका ध्यान रखा जाएगा, बीइंग it in India और इन अब्रॉड, राइट। चलो आगे चलते हैं। महानगर गैस ने एक्वायर किया है कितने percent share holding three EV industries private limited में, तो यह तीस परसेंट और this has been done basically ये जो थर्टी पॉइंट नाइन परसेंट एक्वायर किया गया है ये इसमें वोटिंग राइट्स आ जाएंगे, ठीक है, इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू, और राइट uh, होगा to appoint one director on board and one observer, right to subscribe share on pro rata basis ये भी हो जाएगा for the further issue of shares, right. Mahanagar gas limited का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है, संदीप कुमार गुप्ता इनके चेयरमैन हैं। चलो आगे चलते हैं। Who has been appointed as CEO of World Gold Council India? World Gold Council India के सीईओ अभी अपॉइंट हुए हैं सचिन जैन जी, ठीक है। Sachin Jain ji has been appointed as new CEO of new CEO for India for the World Gold Council. World Gold Council का हेडक्वार्टर लंदन में है, that is in UK. David Tate जो है इनके ग्लोबल सीईओ है, इंडियन सीईओ सचिन जैन। और सचिन जैन को सचिन जैन ने किसको रिप्लेस किया है? सोमा सुंदरम पीआर को, ठीक है, ये नाम भी याद रखना। चलो आगे चलते हैं। कब तक इंडिया अपना खुद का स्पेस स्टेशन स्पेस में बना लेगा? तो ये है 2035 तक। 2035 तक इंडिया अपना खुद का स्पेस स्टेशन स्पेस में बना लेगा यूनिवर्स को एक्सप्लोर करने के लिए। और पहला स्पेस स्टेशन जो है उसका नाम होगा भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन। ये बेसिकली फेज्ड मैनर में होगा, प्रोस्पेक्टिव रोड मैप इसका बन चुका है, डिफरेंट मॉडल्स उसके लॉन्चेस को भी देखा गया है। और पहला भारतीय भेजा जाएगा चंद्रमा पर, मून पर 2040 में, ठीक है, पाँच साल बाद जब ये स्पेस स्टेशन बन जाएगा उसके। आगे देखते हैं, national commission for protection of child right. अच्छा, अभी एक तारीख को ना, एक मार्च को इनका बेसिकली नाइनटीन्थ फाउंडेशन डे मना था, that is national commission for protection of child right. उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, एक बार देख लेते हैं। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, है Under the commission for protection act 2005। हाँ बिल्कुल ठीक है। 2007 में अच्छा ये सेटअप भी हुए हुआ था, ठीक है, इट वॉज सेटअप इन 2007, ठीक। तो अच्छा हमें करेक्ट बतानी है तो पहले तो करेक्ट है। फंक्शन करता है under the administrative control of ministry of women and child development, ये भी बिल्कुल ठीक है। इनके अकॉर्डिंग जो चाइल्ड है, जो एक बच्चा है, वो कैसे डिफाइन होता है, वो एक से अठारह साल है, बारह नहीं है, एटीन ईयर है, ये गलत है, ठीक है। एक से अठारह साल की एज ग्रुप का होता है, तो वन एंड टू सिर्फ यही स्टेटमेंट गलत है, थर्ड इनकरेक्ट है। देखो एक से अठारह साल मेंशन है and this day was observed on एक मार्च, राइट। हेडक्वार्टर है इनका न्यू दिल्ली में और प्रियंक कुनगो कनानगो जो है वो प्रियंका कनानगो जो है वो इसकी चेयरमैन है। चलो आगे चलते हैं। कोल इंडिया लिमिटेड और किस एंटिटी ने इंक किया है एक जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट ताकि सेटअप हो सके एल्यूमिनियम नाइट्रेट का plant surface coal gas technology के माध्यम से। तो कोल इंडिया लिमिटेड और भेल ने बेसिकली ये जॉइंट वेंचर दोनों का जॉइंट वेंचर है और ये इंडिया का पहला कमर्शियल कोल गैसिफिकेशन प्रोजेक्ट तो होगा ही होगा, उसके साथ ही देश में बना हुआ पहला कोल गैसिफिकेशन प्रोजेक्ट होगा भेल के द्वारा, ठीक है। लखनपुर एरिया में उड़ीसा में बेसिकली महानदी कोल फील्ड्स में ये सेटअप होगा एंड 2000 टन की अमोनियम नाइट्रेट हर दिन बनाएगा एट 6.6 लाख टन स्लेटेड, जो रिक्वायर करेगा 1.3 मिलियन टन का कोल एंड कोल जो प्रोवाइड करा जाएगा वो कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा। भेल का न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है, सीएमडी है गोपू सदाशिव मूर्ति। चलो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने साइन किया है agreement 12 technical education institution for basin management. कितने रिवर्स का बेसिन मैनेजमेंट होगा? छह नदियों का। कौन सी कौन सी है छह नदियां? गोदावरी, नर्मदा, महानदी, कृष्णा, कावेरी और Periyar. Narmada IIT Indore and IIT Gandhinagar द्वारा, गोदावरी आईआईटी हैदराबाद नेरी नागपुर द्वारा, महानदी आईआईटी रायपुर और आईआईटी राउरकेला द्वारा, कृष्णा नदी बे, कृष्णा बेसिन मैनेजमेंट आईआईटी वारंगल और एनआईटी सूरतकल द्वारा, Kaveri basin IISc Bangalore and IIT Trichy द्वारा और Periyar basin that is IIT Palakkad and NIT Calicut द्वारा, ठीक है। According to this MOUs, according to this agreements signed with signed under National River Conservation Plan. चलो आगे चलते हैं। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने टीम अप किया है Maharashtra state power generation company के साथ ताकि ये लोग रिन्यूएबल एनर्जी पार्क्स डेवलप कर सके एमपी पे? तो ये एनटीपीसी ने किया है, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी ने किया है बेसिकली, ठीक है। This is to set up जो जॉइंट वेंचर है वो डेवलप करेगा GW scale renewable energy parks under this project in the phased manner. This will align with green energy objective जो NTPC का है and uh, this is also another initiative of government of India कि वो ग्रीनर की ओर ट्रांजिशन कर सके। एनटीपीसी ग्रुप ने बेसिकली साठ गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी का अचीव करने का प्लान बनाया है 2032 तक और करंटली 3.4 गीगावाट जो है इंस्टॉल हो चुका है और 22 गीगावाट से ज़्यादा पाइपलाइन में है। एनटीपीसी का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, सीएमडी है गुरदीप सिंह जी। ठीक है, चलो, so this was it from today's session. I hope you guys would have liked it. Thank you so much for watching it. And देखो आज का सेशन जो था, शुरू में हमने बातें की बट बाद में इट वाज लाइक फटाफट सारी चीज़ें हो गई। तो what you need to do, you just need to have to listen to what I say. ठीक है, बाकी एक बार सुनो, अपने आप ही जब दोबारा पढ़ोगे, क्विज दोगे तो चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी and things would be sorted in that way, right? So thank you for now. Uh, we will be meeting you tomorrow. Thank you so much.